इतना तरह के डाई आप लोगों को देता है देखिए एक दो तीन चार पांच पांच डाई आप लोगों को कमपनी लोग बोलता है आप लोग हम लोगों से मसिल लेंगे तो आप लोगों को पांच डाई हम लोग फिरी देंगे हैलो फ्रेंज आप लोग देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल आड़ी लाइफश्टाइल 007 मेरा यूटूब चैनल के तरफ से आप लोग सभी को स्वागा थे आज मैं आप लोग को और एक बैतरीन जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्धम से मैं आज आप लोग को जानकारी दूँगा कुरकुरे मसीन के बारे में बहुत भाईबंदु ने मुझको कॉमेंट करके पूछे है भाई साब इस मसीन में कितना पकर का पोड़क निकलता है तो आज मैं आप लोग को ए बात किलियर करूँगा इस वीडियो के माध्धम से तो मेरा इस वीडियो को आप लोग स्किप ना करके पुड़ा एंट तक देखते रहिए तो चलिए मेरा वीडियो को सुरू किया जाए आज में जो जानकरी आप लोग को दूँगा ओहे कूरकूरे मसीन का डाई के बारे में देखिए आप लोग यूटूब में बहुत कमपनी का वीडियो साइथ देखे होंगे तो आप लोगों को क्या बताय जाता है इस मसीन से 10 या 12 आईटेम निकलेंगे स्रिफ डाई चेंज करो और अलक अलक पोड़क निकलते रहेंगे लेकिन मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ इस मसीन में दो आईटेम के इलावा और कूछ नहीं निकलेगा एक है पोला पापर दो है कूरकूरे तो एक पोला पापर कूरकूरे का डाई कैसे होता है मैं आप लोगों को पहले दिखा देता हूँ एक बार देखिए पोला पापर का डाई ऐसे होता है देखिए देखिए और कूरकूरे का डाई ऐसे होता है इसमें देखिए दो छेत किया हुआ है तो ये दो डाई देखे ये मसीन बनता है तो अभी मार्केट में जो कमपणी का डिलर लोग ये मसीन बेज रहा है वो गलत बात आप लोगों को बताता है क्योंकि देखिए आप लोगों को पहले यो लोग जुट बोलता है इस मसीन से 10-12 तरह के पोड़क निकलेगा शिरिफ डाई चेंज करो पोड़क निकलते रहेगा लेकिन इस मसीन में दो पोड़क के लावा और कोज नहीं निकलेगा मैं आप लोगों को और एक बात बताता हूँ पहले देखिए आप लोग किसी भी कंपनी में फोन कीजिए गातो तो उन लोग क्या बताता है आप लोगों को मसीन के साथ 4 या 5 डाई हम लोग फिरी देंगे तो आप लोग सोचते हैं तो 4 डाई 5 डाई ये फिरी दे रहा है तो आप लोगोगों को एलोग जुट बात बोलके machine बेजने का कोशिस करता है तो कैसा जुट बोलता है? तो देखिए, जो die आप लोगों को 4, 5 एलोग बताता है तो ए डाप लोगों को एक ही item का ही die देता है वो कैसे? मैं आज आप लोगों को दिखाओंगा वो क्या डाई आप लोगों को देता है पहले आप लोग देखिए ए जो डाई है आपको दिखाया हो तो एक कुरकुरे का डाई है इसमें देखिए दो छेथ है दो छेथ है तो ए हो गिया एक डाई तो और एक डाई देखिए आप लोगों को दिखाता हो और एक डाई देखिए ए देखिए इसमें है एक छेथ ए भी कुरकुरे का डाई है और एक देखिए इसमें तीन छेथ है ए भी कुरकुरे का डाई है और एक देखिए इसमें चार छेथ है ए भी कुरकुरे का डाई है और इसमें देखिए और एक चौकाने बाली बात आपको आप लोगों को डाई कैसे ये लोग देता है देखिए इसमें भी चार छेदे लेकिन दो छेद बड़ा है दो छेद छोटा है तो इतना डाई आप लोगों को कमपनी लोग बताते हैं देखिए इतना डाई एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच डाई हम लोगों से आप लोग मसीन लेते हो, तो एक पांच डाई आप लोगों को मसीन के साथ हम लोग फिडरी देंगे, तो इदना जुछ बात गरते हैं तो एक पांच डाई लेकिन एकी आइटेम निकलेगा, एक कुरकुरे ही निकलेगा और इसके इलाबा कुछ नहीं निकलेगा और एक बात जो पोला का डाय है आप लोगों को पोला का डाय हम में दिखा देता हूँ ए देखिए ए पोला का डाय है ए डाय जब आप उन लोगों से मांगेंगे तब उस कंपनी का जो ओनर है वो आप लो कर में आप लोग कभी मत पढ़िएगा ये लोग मसीन बेजने के लिए जिदना जूड होता है वह बात बोलते हैं तो आप लोग इस मसीन को लेना चाहते हो तो मसीन खड़ाब नहीं है लेकिन मैं बार बार आप लोगों से एकी बात बोलता रहता हूँ ए मसीन में दो प्रोड निकलेगा, STAR निकलेगा इससाब कुछ नहीं निकलेगा एक दो आइटेम के लाबा और कुछ नहीं निकलेगा तो यह बात आप लोग अच्छा से वेरिफिकेसन करके मसीन को पर्चेस कीजिए, Allahuस खड़ाब नहीं ए, मसीन बहुत अच्छा मसीन है, लेकिन भाज Раз आप यह को पर्चेस कीजिए और जो भी कंपणी आप लोगों को दस पंद्रा बारा या डाई बोलेंगे तो सब डाई को आप लोग मसीन में चलाओ उसके बाद ही मसीन को खड़ी दो और एक बात आप लोगों को बताया जाता है ए मसीन 3HP मोटर में चलेगा लेकिन मैं आपको बताता अच्छा से निकलेगा नहीं तो मसीन अटक जाएगा तो भाएवनदू आप लोग यह मसीन जीजबी कंपणी से खरी दिए हम सिर्फ कुरकुरे मसिन का बात नहीं बोल रहा हूँ कोई भी मसिन आप लोग खरी दिये तो अच्छा से वेरिफाइट कीजिए वेरिफाइट करने के बाद ही मसिन को खरी दिये कोई भी मसिन खराब नहीं होता है कोई भी बिजनेस खराब नहीं होता है लेकिन मसिन सही होना चाहिए तभी आप लोग बिजनेस में सक्सेस हो पाऊंगे तो दोस्तो मेरा इस छोटा सा जानकारी आप लोगों को थोड़ा भी बहुत अच्छा लगा तो मेरा इस वीडियो में लाइक ज़रूर करना और ऐसे ने ने वीडियो पाने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर करके रखिए और बेल आइकन में प्रेस कीजिए क्योंकि जब भी मैं ऐसे ने ने वीडियो आप लोगों को दिखाता रहूंगा सबसे पहले आपके पास ही पहुंचेंगे तो भाई बंदू आप लोग सब अच्छा रहिए स्वास्त रहिए दलाल और ढिलारों का चक्कर मे ना पढ़िये सोच समझ के आगे पढ़िये आप लोग अच्छा रहिए नमस्ते